है हाई एवरीवन दिस इस यह पढ़ाको बालक आज हम लोग लेक्चर टू मतलब पार्ट टू चैप्टर नमबर टू डाट इस बायलोजिकल क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे ओके तो पार्ट वन में किंग्डम मॉनियरा किंग्डम प्रोटिस्टा हो चुका था आज के एक प्लीज ओक हां तो पहला किंग्डम है पहला ने तीसरा एक बात बताने थी ठोड़ा सा पेसेंस रखी यह बहुत इंपॉटेंट इन पॉइंट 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 आप वियू से ओके तो गिंग्डम फंगी पहला तो आप याद रखेगा है ट्रोट्रोपिक और इस इस ब्रेड और बियर एकॉर्डिंग टु एंसे आटि और रस्ट में प्यूची निया याद रखना आपको यह कुनी सब्रेर हैं फंगी फिलमेंटर इतने फंगी तन सारे फिलमेंटर से बट इस जो है फिलमेंटर नहीं है यह एक इंपॉर्टेंट बात है इसको सरकल करना है यस इस इस नोट फिलमेंटर इस बस इतना याद रखेगा क्वेस्चन हो जाएगा ठीक है लॉंग सिलेंडर लाइक स्ट्रक्ट इसको हाइप यह बोलते हैं और इसके ग्रूप को मैसीलियम बोलते हैं और सीनोसिटिक हाइप जो हता है कंटिनीवस टीव होत सब्सक्राइब वेस्टिनीवस ओर कंटिनिवस टीव फिल्ड बिक मल्टिन्यूक्लैटेटर नोट यूनिनूक्लैटर ओके जो फंगी का होता है वह काइटिन और पोलिसे क्राइटकरीट करते हैं reproduction in fungi fungi reproductions जो आता है BFF BFF का मतनलो गया budding I'm gonna fragmentation और fission fission और fermentation अब इसमें आपको याद क्या रखना है कि इसमें जो question बनता है asexual और स्पोर्ट इसको याद्रक्णाय तो इसके लिए एक ट्रिक मैंने बनाई है इससे जू स्पोर्स अगर तीन यह याद है तो आप तीन इजली यह मार सकती है यह आपको बहुत इंपोर्टन याद होना चाहिए क्योंकि इसे question आते हैं और अगर यह आपको नहीं आद है तो फिर फंगी में बहुत सारे बच्चों को दिक्कत होती है रीजन यह है कि थोड़ा थोड़ा चीज याद दी होने को जासे बट कोई नहीं काम कर जाएगा अब कुछ लाइन लिखी ही है फ्यूजट अप्र प्रोटोप्लांज बिट्विन ननमोटाइल जिसको प्लास्मो गेमी बोलता है फ्यूज़ण ओफ न्यूक्लियाइ कर्यो गेमी बछे सभीज़्व हो का मतलब नूकलियस होता है इसलिए कर्यों गेमी और मियोसिस इन जय गोट है पुल इतना ही आप पड़ लोगे आपका हो जाएगा पहला इसमें याद करना है माइसीलियम जो है यह सेप्टेट और सीनोसिटिक होता है और अब आप बताईएगा इसमें क्या होता है इसको सैक फंगी बोलते हैं सैक मतलब यहां से देखें एसको हो गया तो इसको सैक फंगी बोलते हैं सैक फंगी इसको बोलते हैं और इसका जो माइसीलिया होता है सैप्टेट होता है ब्रांच होता है और इसका भी सैप्टेट और ब्रांच ही होता है और इसका भी सैप्टेट और ब्रांच ही होता है तीनों का मतलब सीफ डिफरेंस इतना है कि इस वाले मे thinnosic27 cmdそうですね 25 gresser water आपके इसे लुर पश्रोल में अच्म स्विल्म स्विल्न ृऊ मेडीय नं मटाइल दित हम इसे मिडिया टैंड पाइब эта हम याद रखना पड़ेगा एंडोजीन classrooms एक्जोजीनेश होता है और इसको एक्जामपल याद करने के तरीका है आप राम से याद किजिएगा और इसमें कैन से याद किजिएगा और इसमें यूपी एसी एक इंडिया में एक्जाम होता है बहुत फेमस यूपी इस सी लेकिन आपको उसको पढ़ना यूपी इस टेलेगो पुचिनिया और इसमें एक चीजिए याद रखेगा मॉर्स और ट्रिफिल्स इडिवल होता है नौन इडिवल नहीं होता है इसमें कैट कोलेक्ट्रियम अल्टेर्निया और ट्राइकोडर्मा अब लास्ट टॉपिक गया एक सब्सक्राइब ये लास्ट टॉपिक है बहुत इंपॉर्टेंट ये वाला पॉश्चिन ठीक तो इसमें आप यह लोक वाइरस वाइरस होता है नंसल्र और गानिजम होता है इनट क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर होता है आउटसाइड दे लिविंग और गानिजम देखाता है इन्होंने उसके बाद 1898 MW बिजर्णिक कॉंटेजियम वीवियम फ्लूडियम इंफ्रक्शियस लिविंग फ्लूड नाइटिन था वीयम स्टैनली इनट क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर इन्होंने दिया था वाइरस में यह तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि यह इसे क्वेस्टन आता है वाई वाईरस नुक्लियो प्रोटीन होता है जनेटिक मेटरियल इन्फैक्सियस होता है क्या होता है इस अब यह वाईरस है अगर प्लांट में हुआ तो सिंगल स्ट्रेंड आरने उसमें एक फिगर भी दिया होगा तो मैंको प्लांट का वह देख लिजेगा तो मैंको मुझाइक डिजीज करके और वाईरस अगर अनिमल में इट में भी सिंगल एस्टेंड आरने डावल एस्टेंड आरने और डावल एस्टेंड डियाने प्रोटीन कोट कैप्चिट कैप्सोमोस ग्रूप को बोलता है कि विर्वोड में आपको याद रख लाग प्रोटीन कोट और लो मॉलीकुलर वेट होता है ओके लो मॉलीकुलर वेट लाग प्रोटीन कोट फिरी आर ने प्रोटैटो स्पिंडल टीवर डिजीज स्मॉलर होते हैं 1971 टीओ डैनियर बस इतना याद रखना है आपको बस इसमें देखिए पाइरोंस में एबनॉर्मल फॉल्डट प्रोटीन आप बिस्वास नहीं करेंगे 2019 के क्वेस्चन में सिफ एक वर्ड था एबनॉर्मल फॉल्डट प्रोटीन और बताना था कौन सा था आंसर वाइज आपको याद है तो आप ले लोगे कोई इशू बात न करेंट है ये इन साइज होता सिर्फ किससे Coming का इस थो में वायरास सेज्च से ओक है निए और ये वीयग सी कैटल होता है और में था शे यह सिएर का फुल्फ पनधो सीयर जैकों डिसीज अब बता है लाइचेंस, लाइचेंस में अलगी और फंगी का कंबिनेशन होता है, फंगी को mycobion बोलते है, फाइको बाइट, लाइकन्स होता है, गूड इंडिकेटर होता है, दू नॉट ग्रो, यहां लिखावा है, दू नॉट ग्रो इन पॉलिटर इरिया, इस तरीके से यह चाप्टर खतम होता है, I hope so, यह आपको वीडियो अच्छी लगी हो, अगर अच्छी लगी हो, प्लीज गीव और सब्सक्रा झांक यू